हेलो दोस्तों आप सभी का स्वागत है जी वसीम चैनल में इनकी साथ की स्वीड़ में हम इन्फिनिक सौट थर्टी वाइब जी वर्सल फुक्व को एम सिक्स प्रो के बीच में फ्रीफायर मैक्स का डिटेल कॉंपेरिशन करने वाले हैं तो सबसे पहले यहां पर इन्फिनिक सौट थर्टी वाइब करेंगे तो फ्रीफायर में एंटर हो चुके हैं सबसे पहले सेटिंग आपको दिखा दे तो देख सकते हैं सारे सेटिंग फुली मैक्स कर दिया एंडिक टाइमिंग की बात कर लिए सो अभी है टाइम हो रहा है च जरूर से चेक आउट कीज़ेगा साधिक इसका गेम और जो फीचर देखने को मिलता है एक सरे ना उसके सारे ही फीचर्स को मैंने डिटेल में बता दिया तो उसका भी वीडियो हमने अपलोड कर दिया तो वीडियो चेक आउट जरूर से कर लिजेगा अब दोस्तिस फोन की इसपेक्स के बात के जे तो इसमें आपको मिल जाता है 120 हर्ट का काफी बड़ा साडिस्प्ले जो की ups LCD अच्छी चीज़िए है कि इस इसमें आपको सिर्फ 120 हर्ट का सपोर्ट नहीं है बल्कि यहां पे आपको 90 हर्ट आपको सपोर्ट देखने को मिल जाता है साँने की 60 He bringt क तो मिलेगा इस बैटरी की बात कर लिए तो 6000 एमेच की बैटरी देखने को मिल जाती है यह काफी मुझे सही लगा यहां पर चार्जिंग की बात के लिए तो चार्जिंग में आपको थोड़ा निरासा होगा सिर्फ और सिर्फ 18 वाट का ही चारजर आपको बॉक्स में देखने देखने को मिल जाता है तो एक लिए बड़ा बैटरी है तो चार्ज करने में तो टाइम लगा वैसे कि इसका जल्दी आपको चार्जिंग टेस्ट वाला फुल वीडियो आएगा यहां पे कितना देर यह बैटरी वैक प्रवाइड करता है वह भी आपको डिटेल में बताए बताए पर बतादो कि डुल स्पिकर अबी सपोर्ट देखने को मिल जाता है और अब बहुत ज़्यादा लाउड नहीं है बट सिंगल स्पिकर से अगर कॉंपेरिजन की जिएगा तो वहां पर यह आपको बेटर फिल देगा अच्छी चीजी है गई इसमें आपको एन्फ सी इसी बात के लिए कैसा यह परफॉर्म करें तो जैसे कि हम इसको प्ले कर रहे हैं 60fps तो इस यहां पर इस यह बिल्कुली प्रोवाइड नहीं करता है यह फॉन दिकत नहीं है प्रोसेसर की दिकत यह है ऑप्टिमाज़ाइशन की इसी प्रोसेसर को से मैंने लावा ब्लेश सब्सक्राइब करता है तो जैसे कि मैं आपको हर बार बताता हूं कि अप्टिमाज़ाइशन पर डिपेंड करता है तो वह यहाल यहां पे उतना अच्छा सही है मुझे अप्टिमाज़ाइशन नहीं लगा डिवाइस जिसके वाइस यहां पे यह फुल 60fps नहीं प्रोवाइ सब्सक्राइब करता है तो मतलब इस टाइम में कहूंगा कि इन्फिनिक्स से मुझे निरासा हुई जीटी टेन प्रो में भी कुछ ऐसा ही परफॉर्मेंस देखने को मिल रहा था और इसमें भी अभी इनका अप्टिमाज़ाइशन बेकार हो चुका है इन्फिनिक्स होड़ बहुत ही सही था बटकि इसमें आपको यह दिक्कत देखने को मिल जाती है तो यहां पर फिर से अप्टिमाज़ करने की जो रहते हैं अभी यह अच्छे सब्टिमाज़ नहीं कर रहे हैं कि लिए मैं कह सकता हूं बागी दोस्तिया पर्फॉर्फॉर्मेंस में आपको लेक तो नहीं मिलता है बट वही है कि स्मूथ आपको फिल नहीं होगा लेकिन जीटर वगएरा देखने को नहीं मिलता है कभी-कभी आप स्काइलर यूज़ कि जैगा तो बाइचान साब को जीटर थोड़ा बहुत फिल होगा नहीं तो ओवर ठीक परफॉर्म करता है कोई वैसे तो हीटिंग इसूप पता नहीं चलेगा भी सर्दी के मौसम में बट यह अच्छा से प्रोवाइड नहीं करता है बागी दोस्ति यह थोड़ा सा गेंपले देखिए फिर आप से मिलेंगे एंड मैं बताते हैं बैटी कितना रें किया कितने देर में एंड फिर प्ले करेंग के पोको में भी सुधों जरूर्ण से वीडियो को लाइक करगे चैनल को सब्सक्राइब कर लीचे आइस अधार इस अधार अधार इस फिर वड़े ऊच्छा एँडा एट अधार आएई झाल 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 काफी अच्छा एक्सप्रेंस रहता है बस वह यह की स्मूथ फिल नहीं होता है थोड़ा एफ इस पे इनको काम करने की जूरता है बागी बैटरी देख सकते ही ग्यारा मिंट में यह तीन परसेंट डिक्रीज के तो बैटरी वह सही यह 6,000 है बट देखते हैं आगा पोको प्रो 5G में सबसे पहले कि यहां पर मैं आपको सेटिंग में लेड़े चलूँ तो देख सकते हैं सारे ही सेटिंग्स वाँने फुली मैक्स कर दिया होगे एंड की से गेम को स्टार्ट करते हैं टाइम देख सकते हैं आप 10 बच कर एक तालिस मिन दो रहा है एंड़ी पर सें देखने वाइस चेंजर वगर रखे भी बारे में बता है इसमें बहुत ही सही वाइस देखने को मिल जाता है बाकि इन्फिनिक्स को जानने के लिए इन्फिनिक्स के बारे में आपको वीडियो देखना होगा तो जरूर से देख लेजिए तो आपको यहां पर बात करते हैं इस फोन की एस्पेक्स के बारे में तो आपको यहां फाइब देखने को मिल जाते है इसमें भी इस आपको एटिन वाट चार्जिंग का सपोर्ट देखने को मिल जाता है बॉक्स में ट्वेंटी टुवाइंट फाइफ का डिस्प्ले बट एलसीडी और यहां पे भी डिस्प् सब्सक्राइब काफी अच्छा एस्पेक्स देखने को मिलता है बस यह है कि उतना अच्छा से यह वह उप्टिमाज़ नहीं यह अभी तक कोई भी फॉन नहीं देखा जिसमें यह प्रोसेसर यूज किया गया हो तो नोड़ाट प्रोसेसर अच्छा है बट इस यहां पे इस मतलब यह फोन में मतलब लैग नहीं करता है नहीं कोई जीटर करता है बट यहां पर भी मुझे उतना स्मूथ नहीं हुआ बट यह है कि इन्फिनिक्स जो होट 30 है उससे यह ज्यादा एफ प्रोवाइड करता है उतना स्मूथ यह भी फिल नहीं होता है बट मतलब बहुत य टीटर वगरा नोटीस हो जाएंगे उतना इसमूथ यह फोन रन नहीं करता है जैसे कि लावा का फॉन रन करते हैं लावा के बजट वाले फॉन भी काफिश मूथ फिलो थे बट वही है इसके वैसे आपको थोड़ा परफॉरमेंस में दिक्तर देखने को मिलती है तो यहां प इस वह भी डिपेंड करता है कि कौन से प्राइस पर आप करते हैं क्योंकि इन्फिनिक 130 अगर आप 12000 का प्रॉक्समें से में वाई करेंगे तो यह जीवी 128 जीवी आपको देखने को मिल जागा और यह भी आता है यह तो 128 के साथ में 256 जीवी इसका वेरियंट है बट अबर टेस्ट जरूर से देखिए बाकि इन्फिनिक 135 जी का भी जल्दी अप्लोट करने वाला हूं तो आपको और भी पता चल जाए तो इस थोड़ा सा गेंपले देखिए फिर आपको एंड में बताते हैं कितना बैटरी डेंड किया यह तो जरूर से वीडियो को लाइक करके च कि अच निए अधा कि कि आधा है कि अ जबक अ है आधार के अधा टे। हुआ है है हुआ है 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 तो इस यहां पर गेंप्ले हो चुक है कॉंप्लीट एंड यह फोन जैसे क्या अपको लड़ी बता दिए कैसा पॉफूं करता है इंफिनिक्स होट 30 से मुझे थोड़ा सा बेटर लगा वाकि इस बैटरी परसेंटेस की बात के लिए तो टाइम मुझे उतना ज्यादा बैटरी बैकप देते हुए नहीं दिखा उसमें थोड़ा सा मुझे लग रहा है बागी फूल बैटरी टेस्ट वाला वीडियो देखेंगे तो आपको और मालूम चल जागा तो कि लिए यहां पे पोको एम 6 प्रो भी अच्छा वैल्यू प्रोबाइ मुझे घुने